हेलो बच्चों, क्लास थर्ड आपका चौथा पाठ नंबर चार जो है ये बाबा जित्तो के नाम पर है। तो इसके प्रश्न हैं। पहला प्रश्न का पाठ, बाबा जित्तो कहाँ के रहने वाले थे? उत्तर, गार गांव के। खा पाठ, बाबा जित्तो अपने परिवार का पालन पोषण कैसे करते थे? उत्तर, खेती बाड़ी करके परिवार का पालन पोषण करते थे। अब है गा पाठ, बुद्ध सिंह मेहता और बाबा जित्तो के बीच में बीच क्या तय हुआ था? उत्तर, ये तय हुआ था कि दोनों आधी आधी फसल बांटेंगे। चौथा पाठ है इसका पहले का, बाबा जित्तो ने क्या कहकर बुआ कौड़ी को गेहूं का दाना तोड़ने से मना किया? उत्तर, हो सकता है ये दाना जमींदार के हिस्से का हो। प्रश्न नंबर ना पाठ, बाबा जित्तो और बुआ कौड़ी के बलिदान की याद में मेला कहाँ लगता है? उत्तर, झिड़ी में मेला लगता है। प्रश्न नंबर दो है, दिए गए शब्दों से वाक्य पूरे करें। पहला ऑप्शन है जमीन, दूसरा है अन्याय, तीसरा है माता पिता, चौथा है श्रद्धा, पांचवा है बेटी। का पार्ट में आएगा विवाह के कुछ दिन बाद बाबा जित्तो के डे डैश का देहांत हो गया। तो इसमें आएगा माता पिता। खा पाठ, बाबा जित्तो की डे डैश का नाम बुआ कौड़ी था। तो डे डैश का आ, क्या आएगा? बाबा जित्तो की बेटी का नाम, बेटी आएगा यहाँ पर। तीसरा है जोंजा जित्तो की डे डैश हड़पना चाहती थी। तो यहाँ पर आएगा जमीन। चौथा पार्ट है मेहता तुमने मेरे साथ डे डैश किया। तो यहाँ पर आएगा अन्याय। पांचवा पार्ट इसका, झिड़ी के मेले में सभी धर्मों के लोग बड़ी डे डैश के साथ आते हैं। तो श्रद्धा आएगा इसमें। पढ़ें और समझें। तीसरा सवाल का पाठ, जो खेती करे उसको क्या बोलते हैं? किसान।
जो लोहे के काम करें उसको बोलते हैं लोहार। जो मिट्टी के बर्तन बनाए उसको बोलते हैं कुम्हार। जो बीमार का इलाज करे उसको बोलते हैं वैद्य या डॉक्टर। जो सोने चांदी के गहने बनाए उसको बोलते हैं सुनार। प्रश्न नंबर चार, सही कथन के आगे टिक और गलत के आगे क्रॉस का निशान लगाएँ। पहला है, बाबा जीतो श्यामा चक गाँव के रहने वाले थे, तो क्रॉस, ये गलत है। दूसरा है, बाबा जीतो खेती बाड़ी करके अपने परिवार का पालन पोषण करते थे, ये ठीक है, ठीक है। तीसरा है, बाबा जीतो के सात पुत्र थे यानी बेटे थे, ये क्रॉस है। चौथा है, जोंजा चाहती थी कि जीतो के परिवार का कोई नाम लेवा भी ना रहे, ये ठीक है। पांचवा, बुद्धि सिंह मेहता एक बड़ा जमींदार था, ये ठीक है। छठा है, मेहता की याद में झिड़ी में मेला लगता है, ये क्रॉस है।